अपने ही पैसे निकालने के लिए भटक रहे हैं सहारा इंडिया के ग्राहक। हेलो फ्रेंड, नमस्कार और आदाब दोस्तों, मैं यूएस खान और आप देख रहे हैं एस News TV. जैसे कि आप जानते हैं कि हम सहारा की हर एक लेटेस्ट न्यूज़ आप तक पहुंचाते हैं। दोस्तों, आज जो आपके लिए बड़ी खबर लेकर आए हैं वो दैनिक भास्कर से है। ये खबर हमें अब से आठ घंटे पहले मिली है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा अनुरोध है कि आप चैनल पर बने रहें ताकि आपको पता चल सके कि आज की बड़ी खबर क्या है। दैनिक भास्कर से आई सहारा इंडिया की बड़ी खबर। सहारा इंडिया कंपनी अब अपने ग्राहकों को रुपया नहीं लौटा रही है। दो बार एफडी की अवधि बढ़ाने के बाद ज़रूरत पड़ने पर भी कंपनी लोगों को रुपया नहीं लौटा रही है। कंपनी के स्थानीय कर्मचारी बहस के बाद फुल जमा में अब 10 से 20 प्रतिशत राशि ही देने की हामी भर रहे हैं। परेशान लोग अब प्रशासन के पास गुहार लगाने लगे हैं। गत दिनों सुजालपुर क्षेत्र के 10 से ज़्यादा लोगों ने जानकारी देते हुए राशि दिलवाने की मांग की है। ख़ास बात यह है कि ग्राहकों के साथ कंपनी के एजेंट भी अपनी राशि मिलने का भरोसा नहीं रहा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ग्राहकों के साथ एजेंटों ने भी अपनी राशि मिलने का भरोसा नहीं रहा। ग्राहक के तो पैसे गए गए, यहाँ पर एजेंटों के भी पैसे मारे जाने का पूरा पूरा यहाँ पर ये न्यूज़ आई है। एजेंट अशोक पंचाल ने बताया कि कंपनी ग्राहकों के साथ फ्रॉड कर रही है। इधर जमाकर्ताओं का दबाव बढ़ रहा है। दूरदर्शन सक्सेना ने बताया कि मंजुला सक्सेना व मोहित सक्सेना के नाम पर मेरे बारह लाख पच्चीस हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये जमा है। हर बार जमा राशि की अवधि आगे बढ़ा दी जाती है। पीड़ितों को कलेक्टर के नाम ज्ञापन देकर कंपनी से राशि का भुगतान कराए जाने की मांग की है। तो दोस्तों, ये थी बड़ी खबर सहारा इंडिया की जो आज हमारे पास दैनिक भास्कर से आई। तो दोस्तों, आपसे हमारा अनुरोध है कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अभी कभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ के साथ हमारी बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि हमारे द्वारा बनाई गई हर एक जानकारी की वीडियो पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए यूएस खान को दें इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय।